अब देखिए, लड़ाई है जो है झारखंड में बिगुल बच चुका है, लेकिन सबसे बड़ी बात जो है, जिस मुद्दों पर और जिनके लिए ये लड़ाई लड़ी जा रही है पिछले 24 सालों से झारखंड में, उनसे ही बचकर चल रहे हैं जो टॉप लेवल के लीडर हैं हमारे झारखंड में। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बरहेट से लड़ रहे हैं, सामान्य सीट है। बाबूलाल मरांडी जो हैं धनबाद से, राजधनवार से लड़ रहे हैं, सामान्य सीट है। और Arjun Munda चूंकि लड़ नहीं रहे हैं क्योंकि पिछली दफ़ा वो हार गए थे, तो इसलिए शायद डर ज़्यादा सताने लगा है, तो वो अपनी पत्नी को पोटका से लड़ा रहे हैं, सामान्य सीट है। अब देखिए, तीनों जो ये चेहरे हैं, एक तो झारखंड बनने के बाद सबसे पहले जो है ट्राइबल सीएम बने हुए थे झारखंड के लिए बाबूलाल मरांडी, वो है। मुख्यमंत्री रह चुके हैं Arjun Munda झारखंड में, वो है। और अभी जो मौजूदा मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन, वो हैं। अब देखिए, तीन के एक्स सीएम हो या फिर मौजूदा सीएम, आदिवासी सीट पर जाने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं ये तमाम जो लीडर हैं। इन तीनों के नाम मैं फिलहाल मैं कह रहा हूँ। और आप देखिए कि डर कैसा है, इसे आप डर ही कह सकते हैं कि अपने ही समाज के बीच सिर्फ राजनीति के करने के सिवा ये इन्हें डर, हार का डर इस वजह से है कि ये तमाम जो लीडर्स हैं जो टॉप लेवल के अपने पार्टी में वजूद रखते हैं, लेकिन किसी भी ट्राइबल सीट यानी कि आदिवासी सीट को नहीं पकड़ रहे हैं। सबसे, और तीनों आदिवासी नेता हैं, सबसे बड़े चेहरे हैं नुमाइंदों, आदिवासी के मुद्दे पर प्रखर होकर तीनों जो है बात करते हैं, विश्व लेवल पर, न सिर्फ राष्ट्र लेवल पर बल्कि अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर भी दोनों अपनी अपनी बातें रखते हैं आदिवासी के मुद्दे पर। लेकिन अब डर देखिए कैसा है इन तीनों को, बाबूलाल मरांडी हो, Arjun Munda हो या फिर हेमंत सोरेन, ये तीनों के तीनों सामान्य सीट को पकड़े हुए हैं। अब सोचिए ये डर कैसा है आदिवासी समाज से या फिर आदिवासी के मुद्दों से, या फिर ये समझने लगे हैं कि आदिवासी के साथ भले हम लोग कितने पॉलिटिक्स कर लें, लेकिन आदिवासी समाज उन्हें कभी वोट नहीं करने वाला है। लिहाजा डर, हार के डर से ये तमाम जो लीडर हैं अपने आदिवासी सीट को जबकि नहीं चुनते हैं, जबकि मुझे लग रहा है इक्यासी सीटों में से सत्ताईस से तीस सीट जो है ट्राइबल सीट है झारखंड में। और लेकिन लिहाजा देखिए ये तीनों के तीनों चेहरे जो हैं मुख्यमंत्री रह चुके हैं, एक मौजूदा मुख्यमंत्री हैं, लेकिन हाल ये है कि हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं कि आदिवासियों के बीच में जाएं और अपने मुद्दों को रखें और अपनी बात को समझाएं। कैसे चलेगा ये झारखंड? आदिवासी अगर मुद्दे हैं, अगर इनकी जुबान पर, तो आदिवासियों के बीच जाकर, क्योंकि आपने तो 24 साल से देश किसी ये झारखंड की राजनीति की है, आदिवासियों के मुद्दे पर कई बार लड़ा है, फिर डर क्यों हो रहा है आदिवासी के बीच जाने में?